हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Uk Education Universe YouTube channel पे। तो दोस्तों, आप लोगों ने देखा जैसा कि कल हमारा Executive officer का एग्ज़ाम हो चुका है। उसके बाद अधिकतर जो अभ्यर्थी हैं वो आंसर की के इंतज़ार में रहते हैं। तो आ, कुछ समय बाद यानी कि पेपर के लगभग 12-14 घंटे बाद मैं आप लोगों के सामने जुड़ रहा हूँ, क्योंकि आंसर की लाने का मेन मकसद ये है कि आप लोगों को गलत आंसर के साथ प्रश्न पत्र को हल नहीं किया जाए। तो इसी को देखते हुए हम लोगों ने जितना हमसे हो सकता है, जिन क्वेश्चनों के आंसर सही होंगे हम उन्हीं क्वेश्चनों के आंसर भी आप लोगों को बताएंगे। बाकी जो संदिग्ध होंगे हम आपको संदिग्ध के रूप में ही आपको उस चीज़ को बताया जाएगा, गलत आंसर के साथ आपको जवाब नहीं दिया जाएगा। साथ ही आप लोगों ने देखा होगा हिंदी का जो पेपर था दोस्तों, मैंने राजपाल सिंह सीरीज चलाया हुआ था। राजपाल सिंह सीरीज सर की जो जो बुक है हमारी राजपाल सिंह सर की, उस बुक से हमारे दोस्तों लगभग 30 से 40 क्वेश्चन ऐसे थे जो हमारे एग्जाम्पल्स और हमारे क्वेश्चन से मिलकर बने हुए थे। यानी कि आप लोग चैप्टर वाइज अगर रिवीजन करते हैं तो एक चैप्टर में 300 से 400 क्वेश्चन उसमें देखने को मिलते हैं और कहीं ना कहीं यकीनन आप लोग मान के चलिए वो क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा हेल्प वहाँ पर पहुँचाते हैं। मैं खुद कल का ईओ का एग्ज़ाम देने बैठा था तो मुझे कहीं ना कहीं काफ़ी उसमें से जो परेशानियाँ थी उनका सामना नहीं करना पड़ा, क्योंकि मैंने पहले से जब राजपाल सिंह पढ़ के गया हुआ था तो 30 से 40 क्वेश्चन तो मुझे ऐसे रिपीटेड दिखे कि मेरे वो देखते ही क्वेश्चन बन गए थे। तो कहीं ना कहीं अगर आप लोगों ने भी अगर वो सीरीज फॉलो किया होगा तो आप लोगों के अच्छे नंबर उसमें बने होंगे। आप लोगों को शुभकामनाएं हैं। साथ ही दोस्तों, अगर अभी करते हैं हम सीरीज जीएस का शुरू, और जीएस के सीरीज में हम जितने क्वेश्चन होते हैं उन सभी क्वेश्चनों के बारे में लगभग डिस्कस करने वाले हैं। लगभग क्वेश्चन हमारे छूटे नहीं हैं, इसमें से कोई भी क्वेश्चन हमारा छूटा नहीं है, फिर भी हम डिस्कस कर रहे हैं इसमें। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा नमामि गंगे समन्वित संरक्षण मिशन कार्यक्रम किस वर्ष स्वीकृत किया गया? तो दोस्तों जून 2014 इसका सही आंसर था। ऑप्शन नंबर ए जिसने कराया उसका सही आंसर होगा। अगर दूसरा क्वेश्चन देखें तो भारत में निम्नलिखित फसल युग्मों में कौन सा एक भारत की सर्वाधिक पानी की खपत वाली फसलों के भूजल को अत्यधिक निर्भर करती है? तो दोस्तों चावल और गन्ना की जो फसल है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर था। बांज, ओक, चेस्टर इनमें से किस वनस्पति कटिबंधी की प्रमुख प्रजातियां हैं? तो दोस्तों ये उष्ण कटिबंधीय शुष्क सदाबहार वनों की होती हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। अगर फिर बात करें निम्न में से कौन सी भारत की सबसे नगदी फसल नहीं है? तो दोस्तों नगदी फसल हमारी गन्ना है, कपास है, जूट है, लेकिन गेहूं नहीं होती है, ध्यान दीजिएगा। काली कपासी मिट्टी का व्यापक रूप मिलता है तो दोस्तों महाराष्ट्र में मिलता है, सौराष्ट्र वाले क्षेत्र में मिलता है हमारे, और गुजरात के। चंबल नदी निम्न में से किसकी सहायक नदी है? तो दोस्तों चंबल, बेतवा, केन हमारी यमुना की सहायक नदियां हैं, तीन के तीन। फिर देखेंगे सिंगरौली कोयले की खान कहाँ है? तो दोस्तों सिंगरौली कोयले की खान हमारी मध्य प्रदेश में है। अगर बात करें निम्न में से किसे सह्याद्री हिल्स के नाम से भी जाना जाता है? तो दोस्तों जो हमारा पश्चिमी घाट है, पश्चिमी घाट को हमारा सह्याद्री हिल्स के नाम से जाना जाता है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के राज्यों में किसकी साक्षरता दर 90% से अधिक है? तो दोस्तों मिजोरम इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से किन देशों में किस सर्वाधिक सीमा भारत को साझा करती है? तो दोस्तों चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की करती है, आप लोगों ने देखा होगा बांग्लादेश की। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में गठित कर सुधार समिति का अध्यक्ष कौन था? तो दोस्तों हमारे आर जे जो चलैया थे ये हमारे उन्नीस सौ इक्यानवे में गठित सुधार समिति के अध्यक्ष बनाए गए थे। फिर अगर बात करें जीएनपी तथा जीडीपी में अंतर को क्या कहते हैं? तो दोस्तों विदेशों से प्राप्त शुद्ध आय को हमारा इसके अंतर को देखा जाता है। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, भारत के ऊपरी विशाल मैदान का बांगर है। तो दोस्तों इसका पुरानी जलोढ़ मिट्टी से निर्मित जो पठार होता है हमारा, ये इसका सही आंसर है। निम्न में से कौन सबसे बड़ा नदी बेसिन है? तो दोस्तों हमारा कावेरी सबसे बड़ा नदी बेसिन इसमें आंसर था। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण में ए डब्ल्यू प्रदर्शित करता है। तो दोस्तों ये हमारा उष्णकटिबंधीय सवाना तुल्य को हमारा प्रदर्शित करता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर था। फिर देखिएगा निम्न में से किस वर्ष भारत की प्रथम जनगणना हुई थी? तो दोस्तों मेयो के टाइम पर आप लोगों ने देखा होगा अठारह सौ बहत्तर में सबसे पहली जनगणना हमारी होती है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में निम्नलिखित राज्यों में किसमें अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या सर्वाधिक प्रतिशत है? तो दोस्तों सर्वाधिक प्रतिशत हमारी मध्य प्रदेश इसका सही आंसर होगा। भारत का दक्षिणतम बिंदु हमारा इंदिरा पॉइंट है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। जोजिला दर्रा निम्न में से किस किस राज्य में है? तो दोस्तों जोजिला दर्रा हमारा जम्मू कश्मीर में है, ऑप्शन नंबर सी इसका भी सही आंसर होगा। फिर देखिएगा राजा भोज हवाई अड्डा निम्न में से किस नगर में अवस्थित है? तो दोस्तों भोपाल मध्य प्रदेश में हमारा स्थित है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। निम्न में से कौन कुपोषण मुक्त भारत से संबंधित है? तो दोस्तों नीति आयोग इसका सही आंसर होगा। निम्न में से किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम पारित हुआ? तो दोस्तों 2013 में हमारा ये पारित हुआ था। निम्न में से कौन सी हिमालय की सबसे बड़ी कृत्रिम योग्य घाटी है? तो दोस्तों इसमें कश्मीर को देखा जाता है सबसे बड़ी में, अगर देखें तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अब आयोग क्या मानेगा वो अलग बात है, लेकिन जहां तक मुझे लग रहा है इसमें कश्मीर इसका आंसर होना चाहिए। उत्तराखंड में निम्न जिलों में से किसमें सेब का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो दोस्तों उत्तरकाशी में इसका सही आंसर होगा। निम्न श्रेणी में कौन सा ट्रांस हिमालय श्रेणी नहीं है? तो दोस्तों पीर पंजाल ये हमारा लघु हिमालय श्रेणी में आ जाता है। कर्क रेखा निम्न राज्यों में से किस किससे होकर नहीं गुजरती है? तो दोस्तों मणिपुर से होकर नहीं गुजरती है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। फिर देखिएगा केंद्रीय अन्न विश्लेषण प्रयोगशाला सी जी एल कहाँ है? तो दोस्तों ये हमारी न्यू दिल्ली में है। किस राज्य में जलोढ़ मिट्टी का उपलब्धता सबसे कम है? तो दोस्तों अगर बात करेंगे तो तमिलनाडु में हमारी लेटराइट मिट्टी यहाँ पर अधिकतर पाई जाती है, तो संभावित मानेंगे कि आंसर तमिलनाडु इसका आना चाहिए। रंधावा ने भारत को कितने बृहत कृषि उद्योगों में बांटा है? तो दोस्तों पाँच, पाँचों में बांटा है, क्योंकि एनसीईआरटी में भी इसको पाँच दिखाया गया है। तो अब देखिए आयोग क्या आंसर देगा उस पर निर्भर रहना पड़ेगा। उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने 1974 में नहरों की श्रृंखला के निर्माण द्वारा भारतीय नदियों को जोड़ने की योजना प्रस्तुत करी। दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हमारा डॉक्टर के एल राव और कैप्टन डीन डीन साई, दोनों ही इसमें कंफ्यूजन हमारे क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन देखिएगा आयोग इसमें क्या आंसर देता है, तो इसका मैं एग्जैक्टली आंसर नहीं बता पाऊंगा। भारत के चंद्रयान मिशन चंद्रयान थर्ड के परियोजना निदेशक कौन थे? तो दोस्तों हमारे पीर वीर मुथुवेल हमारे इसका सही आंसर था। निम्नलिखित प्राकृतिक तत्वों में से कौन सा कंप्यूटर चिप्स में प्रयुक्त प्राथमिक तत्व है? तो दोस्तों सिलिकॉन हमारा इसमें सबसे पहले प्राथमिकता इसको दी जाती है। फिर देखिएगा समाचारों में देखी गई वी टू एक्स तकनीकी संबंधित है, तो दोस्तों ऑटोमोबाइल से इसका संबंध है, ऑप्शन नंबर बी इसका भी सही आंसर है।
फिर देखेंगे रडार का पूर्ण अभिरूप क्या है, तो दोस्तों रडार, रडार का radio detection and ranging, option number A इसका सही आंसर होगा। अगर फिर बात करें निम्नलिखित में से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है, तो दोस्तों आउटपुट डिवाइस हमारा टच स्क्रीन को अगर हम देखें तो ये सही था। कंप्यूटर में फायरवॉल का उपयोग क्यों किया जाता है, तो दोस्तों फायरवॉल का प्रयोग हमारा सुरक्षा के लिए इसका किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। फिर देखेंगे भारत में आधुनिक कृषि का जनक कौन है, तो दोस्तों आधुनिक कृषि का जनक हमारा एन एस रंधावा को कहा जाता है। वर्गीज कुरियन को कहा जाता है, तो दोस्तों वर्गीज कुरियन को हमारा श्वेत क्रांति के जनक के रूप में इनको देखा जाता है। विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान स्थित है, तो दोस्तों ये हमारा कटारमल सूर्य का मंदिर आप लोगों ने अल्मोड़ा वाला देखा होगा, तो उसके पास में ही ये बना हुआ है। फिर अगर बात करेंगे कौन सा लॉजिकल गेट यूनिवर्सल गेट के नाम से जाना जाता है, तो दोस्तों एन ए एन डी गेट को हमारा जाना जाता है। निम्न में से कौन परजीवी पोषक रणनीति का उपयोग करता है, तो दोस्तों जो हमारा फीताकृमि होता है ये परजीवी पोषक का रणनीति कार्य करता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर था। खाना बनाते समय बर्तन की तली बाहर से काली हो रही है, तो इसका मतलब है कि ईंधन पूर्णतः नहीं जल रहा है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। फिर देखिएगा मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन होता है, तो दोस्तों मुकुलन द्वारा हमारा ईस्ट में अलैंगिक जनन किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है, तो दोस्तों जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन आप लोगों ने नाम सुने होंगे, ऑक्सिन, तो ये हमारा साइटोकाइनिन इसका सही आंसर है। ओजोन परत द्वारा किस हानिकारक किरणों का अवशोषण किया जाता है, तो दोस्तों पराबैंगनी किरणों का किया जाता है। सी एफ सी आपकी निकलती है, जो सी एफ सी निकलने से ओजोन परत पर क्षरण होता है, तो उसका भी आप लोगों ने देखा होगा। वैद्युत चुंबकीय प्रेरण की परिघटना है, तो दोस्तों इसमें कुंडली तथा चुंबक के बीच अपेक्षित गति के कारण कुंडली को प्रेरित धारा उत्पन्न, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर था दोस्तों। निम्न में से कौन सा ऊर्जा स्रोत नवीनीकरण नहीं हो सकता है, तो दोस्तों कोयला और पेट्रोलियम है जो हमारा नवीनीकरण नहीं हो सकता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर था। फिर अगर बात करें ट्यूबलाइट के चौक का उद्देश्य होता है, तो दोस्तों इसमें हमारा धारा को कम करना, यानी कि धारा को कम करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर था। स्थिर वैद्युत अवक्षण का उपयोग व्यापक रूप से नियंत्रण होता है, तो दोस्तों संभावित आंसर है कि P M two P M two point five इसका आंसर आए। निम्नलिखित में से किस फसल में नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने के जीवाणु होते हैं, तो दोस्तों मटर इसका सही आंसर है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। इंटीग्रेटेड सर्किट कंप्यूटर की किस पीढ़ी का प्रयोग किया गया, तो दोस्तों इंटीग्रेटेड में हमारी तीसरी पीढ़ी के जो कंप्यूटर है इसमें प्रयोग किया गया था। फाइल को ट्रांसफर करने के लिए किस प्रोटोकॉल का प्रयोग किया जाता है, तो दोस्तों फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल यानी कि एफटीपी का प्रयोग किया जाता है। अगर बात करें हैप्पी क्लब की स्थापना किसने की, तो दोस्तों हैप्पी क्लब की स्थापना हमारा गोविंद बल्लभ पंत जी के द्वारा करी जाती है। और पर्वतीय राज्य परिषद की स्थापना हमारा 25 जून उन्नीस सौ सड़सठ को होती है। डोला पालकी आंदोलन किस समुदाय से संबंधित था, तो ये दलित समुदाय से संबंधित था। निम्न में से किसे पंडित की उपाधि से उपाधि दी गई, तो नैन सिंह रावत जी को हमारी पंडित की उपाधि दी गई थी। खीराकोट की महिलाओं के खनन विरोधी आंदोलन का नेतृत्व किसने करा, तो राधा बहन ने करा था। ऑप्शन नंबर सी इसका भी सही आंसर था। फिर अगर बात करें कत्यूरी शासकों का गढ़वाल में प्रथम मान्यता प्राप्त सत्ता केंद्र कहाँ था, तो दोस्तों ये हमारा जोशीमठ में था, जोशीमठ चमोली में। अगर बात करें किसने किसके शासनकाल में कुमाऊं को कुमाऊं का स्वर्णकाल कहा जाता है, तो जगतचंद इसका सही आंसर है। कुमाऊं में गोरखा द्वारा पहले भूमि बंदोबस्त किसके नेतृत्व में किया गया, तो दोस्तों जोगामल शाह के द्वारा किया गया था ये। निम्नलिखित में से कौन सा एक रस्म थारू जनजाति की परंपरा नहीं है, तो दोस्तों चाला, चाला प्रथा दोस्तों जब पति या फिर पत, जब शादी हो जाती है तो उसके बाद जो महिला है वो अपने पिता के घर में ही रहती है। दो या तीन महीने बाद जब वो अपने पति के घर जाती है तो उस रस्म को चाला कहा जाता है। बाकी जो अपना पराया बात कट्टी और पक्की पौड़ी थी ये विवाह के वहाँ पर परंपराएं देखने को मिलती हैं। फिर देखिएगा निम्न में से कौन सा आभूषण हाथ में नहीं पहना जाता है? तो दोस्तों मुरखली जो आभूषण है हमारा ये हाथों में नहीं पहना जाता है। कुमाऊं क्षेत्र में कृष्ण जन्माष्टमी के बाद कौन के बाद लोगों द्वारा गाया जाने वाला गीत कौन सा? तो ठुलखेल गीत गाया जाता है दोस्तों। देवीधुरा में प्रसिद्ध बगवाल मेले में निम्नलिखित में से कौन सा सहभाग नहीं करता है? तो जो लटवाल समुदाय है दोस्तों ये हमारा सहभाग नहीं करता है। उत्तराखंड में किस स्थान पर राहु का मंदिर है? तो दोस्तों ये हमारा डांगसेरा पैठानी में हमारा राहु देवता का मंदिर देखने को मिलता है। अशोक का कालसी अभिलेख किस लिपि में है? तो दोस्तों ये हमारा ब्राह्मी लिपि में है। किस ग्रंथ में उल्लेख है कि सुबाहु नरेश की राजधानी श्रीनगर थी? तो महाभारत के वन पर्व में होगा ये। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर है। फिर अगर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, गढ़वाली ठाट कहानी के लेखक कौन है? तो दोस्तों गढ़वाली ठाट कहानी के लेखक हमारे सदानंद कुकरेती जी हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। कुमाऊं के प्रसिद्ध कवि गुमानी पंत का वास्तविक नाम क्या है? तो दोस्तों लोकरत्न पंत इनका वास्तविक नाम है। निम्न में से कौन सा वायु का सुशिर वाद्य यंत्र नहीं है पूछता है? तो दोस्तों बिणाई जो है हमारा, ये हमारा घन वाद्य यंत्र होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। फिर देखिएगा चिपको आंदोलन किसकी प्रतिक्रिया के रूप में प्रारंभ है? तो दोस्तों साइमन स्पोर्ट्स गुड्स फैक्ट्री के रूप में हमारा देखा जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। उत्तराखंड में पंचायती राज में महिलाओं के आरक्षण को पचास प्रतिशत कब बढ़ाया गया? तो दोस्तों दो हज़ार आठ में इसको बढ़ाया गया था। वनों के बेहतर प्रबंधन की जरूरतों को देखकर ब्रिटिश सरकार ने अठारह सौ चौंसठ में किस देश के विशेषज्ञों की मदद से वन विभाग की स्थापना करी? तो दोस्तों जर्मनी के विशेषज्ञों की मदद से अठारह सौ चौंसठ में वन विभाग की स्थापना करी गई थी। फिर देखेंगे अविभाजित उत्तर प्रदेश की विधानसभा में उत्तराखंड के लिए कितनी सीटें थी? तो दोस्तों बाईस प्लस नौ आप लोगों ने देखा होगा, नौ हमारी विधान परिषद की सीटें उसमें देखने को मिलती थी। उत्तराखंड में पूर्णतः पर्वतीय क्षेत्र में स्थापित किया जाने वाला प्रथम नगर कौन सा था? तो दोस्तों श्रीनगर को हम इसमें मानेंगे। कुमाऊं वाटर रूल्स हमारा उन्नीस सौ सत्रह का संशोधन उन्नीस सौ तीस इसको माना जाता है। गोरखाओं ने चमड़े की वस्तुओं पर लगाया गया कर जिसे हमारा मिझारे के नाम से भी जाना जाता था। ट्रेल के द्वारा अठारह सौ तैंतीस में कहाँ देसी चिकित्सक की नियुक्ति करी गई? तो दोस्तों अल्मोड़ा में देसी चिकित्सक की नियुक्ति ट्रेल के द्वारा करी जाती है। सेठ सैयद जागर में परिलक्षित होता है। तो दोस्तों इसमें हमारा कबीरपंथ भी होता है, हिंदू मुस्लिम एकता भी और हमारी सैदाली पांडुलिपि भी होती है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर था। गढ़वाली एंशिएंट एंड मॉडर्न पुस्तक हमारी पातीराम जी की है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। निम्न में से कौन सी हिमनद रक्तवर्ण, श्वेतवर्ण, नीला और नीलांबर, पीला पानी, चतुरंगी हिमानियों से परिचित है? तो दोस्तों गंगोत्री ये इसका सही आंसर है। लघु हिमालय से दून घाटी निम्न किसके द्वारा पृथक किया जाता है? तो दोस्तों मुख्य सीमा थ्रस्ट यानी कि हमारा एमबीटी के द्वारा किया जाता है, मेन बाउंड फॉल्ट के द्वारा। उत्तराखंड में निम्न नगरों में से कौन सा सर्वप्रथम अस्तित्व में आया? तो सबसे सबसे पहले अस्तित्व में आने वाला दोस्तों हमारा पंद्रह सौ तिरसठ में हमारा अल्मोड़ा आ गया था। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर माना जाएगा। फिर अगर बात करें उत्तराखंड में निम्न दर्रों में से काली नदी उद्गम स्थल के निकट स्थित है, तो दोस्तों हमारा लिपुलेख इसका सही आंसर होगा।
निम्नलिखित में से किस वर्ष उत्तराखंड में चाय उत्पादन सर्वप्रथम प्रारंभ हुआ? तो दोस्तों अठारह सौ चौंतीस वैसे माना जाता, अठारह सौ चौंतीस वैसे है, लेकिन 1830 ऑप्शन अगर नज़दीकी का है तो हम इसको सही मानेंगे। कौन सा खनिज संसाधन भंडार लघु हिमालयी भूजल खुरपाताल के संबंधित? तो सेलखड़ी इसका आंसर हो सकता है, कंफर्म नहीं है ये क्वेश्चन भी आपको मैं बता देना चाहता हूँ। नदी घाटी परियोजना में कौन सी टोंस नदी से संबंधित है? तो दोस्तों इसमें हमारी खोदरी यमुना से संबंधित है और चीला हमारा गंगा से है। कोटली भेल दोस्तों इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है, हो सकता है कि देवल इसका आंसर है, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर आए। उत्तराखंड में कौन सा जिला अंतर्राष्ट्रीय सीमा के साथ साझा नहीं करता है? तो दोस्तों हमारा अल्मोड़ा नहीं करता, बाकी पिथौरागढ़, चमोली और उत्तरकाशी हमारे अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं बनाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी सबसे ऊंची चोटी है? तो दोस्तों सबसे ऊंची चोटी हमारी चौखंबा होगी, इसमें ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। निम्नलिखित राष्ट्रीय उद्यानों में से कौन उत्तराखंड में स्थित नहीं है? तो दोस्तों कान्हा, किसली, बांधवगढ़ आपने देखोगे एमपी में है, तो हमारा कान्हा नहीं होगा। उत्तराखंड में प्रथम कृषि नीति कब लागू हुई? तो दोस्तों 2011 इसका सही आंसर है। कुमाऊं में स्वर्णकारों के द्वारा किस क्षेत्र में बोरोक्स का आयात किया जाता था? तो दोस्तों तिब्बत में इसका आयात किया जाता था, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। फिर बात करेंगे निम्नलिखित में से किसी गढ़वाल रेजिमेंटल सेंटर की स्थापना का श्रेय जाता है? तो दोस्तों बलभद्र सिंह नेगी को इसका क्या जाता है, श्रेय जाता है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। फिर देखिएगा उत्तराखंड राज्य में ऑपरेशन मुक्ति का संबंध किससे था? तो दोस्तों बाल जो हमारे भिक्षावृत्ति से मुक्ति के लिए ऑपरेशन मुक्ति का संबंध देखने को मिलता है। उत्तराखंड की दीनदयाल उपाध्याय गृह आवास होम स्टे विकास योजना संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो दोस्तों यह योजना 2018 की है, 2017 की नहीं है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। फिर देखिएगा उत्तराखंड में शहरों शहरी क्षेत्रों में स्वच्छ पेयजल की आपूर्ति का निर्धारित मानक लीटर प्रति व्यक्ति एलपीडी से किया जाता है। तो दोस्तों 135 लीटर और 115 लीटर, ये दो इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजिंग पॉइंट है, लेकिन 135 लीटर इसका सही आंसर होना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन उत्तराखंड में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के संचालन हेतु नोडल अधिकारी नामित किया जाता है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है, ये क्वेश्चन का आंसर मैं नहीं देना चाहूँगा। यदि अगर आप लोगों को किसी को पता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर इसका आंसर दें। उत्तराखंड में एक जिला दो उत्पाद योजना कब लागू की गई? तो दोस्तों ये हमारा अक्टूबर 2021 में करी गई थी, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। एमएसएमई मंत्रालय द्वारा उत्तराखंड एमएसएमई टूल रूम की स्थापना कहाँ पर करी गई? तो दोस्तों ये सिडकुल सितारगंज में करी गई। करंट अफेयर का क्वेश्चन था, मैंने अपने करंट अफेयर की जो वीडियो बनाई है उसमें डाला भी था। निम्नलिखित में से कौन सा कृषि व्यवसाय विकास केंद्र ग्राम्य टू योजना के अंतर्गत पिथौरागढ़ के प्रभावित स्थापित है? दोस्तों फलियाड़ में था ये, ये भी हमारा करंट अफेयर का क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। फिर देखिएगा उत्तराखंड बजट 2023-24 में ऋण भुगतानों को छोड़कर अनुमानित कुल व्यय कितना था? तो दोस्तों इसका आंसर भी नहीं है, आप लोगों को यदि अगर किसी को पता हो तो आप लोग जरूर इसका आंसर दें। भारत के चौथे राज्य खाद्य सूचकांक 2021-22 में उत्तराखंड की रैंक कितनी थी? दोस्तों सातवीं थी, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। फिर देखते हैं उत्तराखंड और तिब्बत के मध्य होने वाले व्यापार को की घटना के पश्चात बंद कर दिया था। दोस्तों ये भारत चीन जो हमारा युद्ध हुआ था उन्नीस सौ बासठ, उसके बाद इसको बंद कर दिया था। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों जो वी एल है हमारा ये उत्तरकाशी में नहीं है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर था। उत्तराखंड में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र राज्य समन्वित सहकारिता विकास परियोजना के आच्छादित नहीं है? तो दोस्तों शिक्षा, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होना चाहिए।
फिर अगर बात करें जनगणना 2011 के अनुसार उत्तराखंड में लिंगानुपात क्या थे दोस्तों नौ सौ तिरसठ आप लोगों ने देखा होगा, सबका आंसर सही होगा ये। उत्तराखंड में प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के संचालन हेतु नोडल विभाग निम्नलिखित में से कौन सा है? तो दोस्तों नोडल विभाग इसमें कृषि विभाग भी हो सकता है दोस्तों, या फिर इसका आंसर इनमें से कोई नहीं भी हो सकता है, तो दोनों ही इसमें देखने को मिलेंगे। अब देखो देखो क्या इसमें आंसर आता है आयोग का, आयोग के अनुसार मानेंगे। उत्तराखंड में उत्तराखंड राज्य में प्रथम खनन नीति दोस्तों अप्रैल 2001 में आती है। अगर बात करें उत्तराखंड स्टार्टअप नीति 2023 की शुरुआत, तो दोस्तों इसमें उपयुक्त सभी इसका सही आंसर था, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर था। फिर अगर बात करें निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है, तो दोस्तों इसमें से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? चाय फैक्ट्री ये हमारा सुमेलित नहीं था, उधम सिंह नगर में नहीं है ये। अगर बात करें भारत राज्य की वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार उत्तराखंड के किस जनपद में भौगोलिक क्षेत्र में सापेक्ष वनाच्छादित क्षेत्र का प्रतिशत अधिक है? तो दोस्तों नैनीताल इसका सही आंसर था। निम्न जनपदों में 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तरा जनघन जनसंख्या घनत्व आरोही क्रम का व्यवस्थित रूप की दोस्तों चमोली, अल्मोड़ा, देहरादून और हरिद्वार इसका ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर था। फिर अगर बात करेंगे दोस्तों जो हमारा ये डायग्राम से जो क्वेश्चन थे, हमारे रीजनिंग के जो क्वेश्चन थे, अगर इन क्वेश्चंस की बात करें तो अधिकतर जो अभ्यर्थी थे इनमें काफ़ी कंफ्यूज थे और अधिकतर अभ्यर्थियों के क्वेश्चन यहाँ से छूटे भी हैं। तो मैं प्रयास करूँगा एक बार कि आप लोगों ने अगर यदि किसी के अगर इसमें से क्वेश्चन सही है तो उनके कौन-कौन से इसमें सही आंसर होंगे उन पर बात करेंगे। तो अगर क्वेश्चन नंबर जो पहला था दोस्तों, अगर इसमें आप लोगों का पैंतालीस हज़ार किसी का आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर बी, तो उनका सही होगा। अगर दूसरे आंसर की मैं बात करूँ तो दोस्तों बेरोजगार वयस्कों की संख्या में इसमें तीन हज़ार रुपये था। फिर बात करेंगे यदि नगर की कुल जनसंख्या ढाई लाख है तो निजी क्षेत्र में रोजगार जनसंख्या कितनी प्रतिशत है? तो दोस्तों इसमें सात सही एक बटा पाँच प्रतिशत इसका भी आंसर आ रहा था। और अगर माने स्वरोजगार वाले व्यक्तियों के प्रति कुल रोजगार व्यक्तियों की सापेक्ष संख्या तो दोस्तों पाँच से पाँच बटा नौ इसमें इसका आंसर आ रहा था। और कॉर्पोरेट क्षेत्र में अगर देखें तो दोस्तों कॉर्पोरेट क्षेत्र में हमारा नौ हज़ार इसका सही आंसर था, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर देखने को मिल रहा था। फिर अगर बात करेंगे दोस्तों जो हमारा दूसरा जो इसमें हमारा डायग्राम था, अगर उसकी बात करें तो अगर पहले क्वेश्चन को अगर इसमें हम देखें तो पी प्रकार के स्कूटरों को 2018 में तो इसमें 16 परसेंट इसका आंसर सही आ रहा था। और अगर 119 की बात करें तो 2018 और 2020 में इसका सही आंसर था। फिर बात करेंगे निम्नलिखित में से निम्नलिखित दिए गए वर्गों गए वर्षों में एक वर्ष प्रकार स्कूटी का कुल उत्पादन न्यूनतम है। तो दोस्तों न्यून, जो न्यूनतम वाली थी वो 2017 के आसपास में इसमें देखने को मिल रही थी। और दिए गए वर्षों में क्यू प्रकार के स्कूटरों का उत्पादन कंपनी के स्कूटरों के औसत उत्पादन सबसे निकट रहा। तो दोस्तों सबसे निकट किसमें रहा था हमारा? 2016 में सबसे निकट रहा था। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, दिए गए वर्षों में एस प्रकार के स्कूटरों का उत्पादन अधिकतम रहा। तो दोस्तों एस प्रकार के जो स्कूटर थे अगर इसके अधिकतम रहने की बात करें तो 2018 में इसका सबसे अधिक रहा था।
फिर देखते हैं, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। सांख्यिकी एवं कार्यक्रम का मंत्रालय के सूत्रों के अनुसार 2023 में भारत के निम्न में से किस राज्य में वर्तमान मूल्यों के प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? तो दोस्तों तेलंगाना इसका सही आंसर था। नारी शक्ति वंदन, तो दोस्तों इसके लिए चार सौ चौवनवा हमारा क्या करा गया था, चार सौ चौवन हमारे इसमें वोट मिले थे इसको। फिर अगर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो भारत द्वारा अपने नागरिक नागरिकों को निम्न में से किस देश के निकट लाने के ऑपरेशन अजय, तो दोस्तों इजराइल से जो ला, लाने के लिए चला गया था ऑपरेशन अजय था। वहीं अगर बात करें तो मेरीलैंड अमेरिका में समानता की मूर्ति का अनावरण किसके सम्मान के लिए किया गया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के लिए किया गया है। हाल ही में चौरासी लोगों को संगीत नाट्य अकादमी अमृत पुरस्कार से सम्मानित उपराष्ट्रपति ने उत्तराखंड के कितने लोग थे इसमें? तो दोस्तों इसमें चार लोग उत्तराखंड से सम्मिलित थे। फिर बात करेंगे टेलीसेम सेबर ट्वेंटी तेईस क्या है? तो दोस्तों ये हमारा एक द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास था, ऑप्शन नंबर ए इसका भी सही आंसर था। फिर वहीं बात करेंगे नई दिल्ली में आयोजित अठारहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान जी ट्वेंटी में शेरपा किसे नहीं, तो दोस्तों यह अमिताभ कांत इसका सही आंसर था। फिर बात करेंगे नेमेडिक एलिफेंट ए, एक संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और किसके बीच हुआ था? तो दोस्तों भारत और मंगोलिया के बीच इसको देखने को मिला था, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। फिर देखते हैं हाल ही में भारत कनाडा संबंध निम्न में से किस आतंकी हत्या के कारण टू कटु हो गए? तो दोस्तों ये हमारा हरदीप सिंह निज्जर, आप लोगों ने देखा है आतंकी जो था उसके मरने के बाद ये घटना सामने आई थी। पंद्रहवें ब्रिक्स सम्मेलन में ब्रिक्स संगठन कितने नए सदस्यों को देशों को शामिल किया था? तो छह नए देशों को इसमें सम्मिलित किया था, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। फिर देखिए चंद्रयान थ्री में लैंडर का निम्न में से क्या नाम था? दोस्तों विक्रम इसमें लैंडर था, प्रज्ञान रोवर और विक्रम लैंडर आप लोगों ने देखा होगा उस समय। निम्न से किस देश में भारतीय नागरिकों को निकल निकालने के लिए ऑपरेशन कावेरी, तो दोस्तों सूडान में फंसे जो हमारे भारतीय उनके निकालने के लिए ऑपरेशन कावेरी चला गया था। नरगिस मोहम्मदी नोबेल शांति पुरस्कार विजेता 2023 का संबंध कहाँ से था? तो ईरान से इनका संबंध था दोस्तों। स्वास्थ्य का अधिकार अधिनियम पारित करने वाला प्रथम जो राज्य है दोस्तों ये हमारा राजस्थान हो गया। और उसके बाद अगर बात करें भारतीय दंड संहिता निम्न में से किस धारा के राजद्रोह से संबंधित है? दोस्तों 124 का ए इसका सही आंसर है। ये इससे पहले रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों। चंद्रयान थ्री में किसकी तिथि सफलतापूर्वक प्रेषित किया गया था? तो चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस को यह प्रेषित किया गया था। एरिस निम्नलिखित में से किस किस बीमारी का नया रूपांतरण है? तो दोस्तों कोरोना का यह नया रूपांतरण है। डकार घोषणा का साझा घोषणा पत्र जिसका संबंध है तो दोस्तों स्वास्थ्य से होना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। फिर देखिएगा ग्रैंड मास्टर मैग्नस कार्लसन का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों इनका शतरंज से इसका संबंध है। बीमर शब्द निम्नलिखित किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से इसका संबंध है। निम्न में से एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाला वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो दोस्तों कमलजीत सिंधु इसका सही आंसर होगा। आ, बात करेंगे जनवरी 2023 में शुरू महत्वपूर्ण और उभरती प्रौद्योगिकी पर पहल आईसीटी आईसीईटी भारत निम्न में से किस देश के बीच साझेदारी हुई? तो दोस्तों ये हमारा अमेरिका के मध्य हुई थी, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा।
सितंबर 2023 में मालदीव के नए राष्ट्रपति किसे चुना गया? तो दोस्तों हमारा मोहम्मद मुइज्जू को चुना गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर था। फिर देखेंगे जर्क शब्द निम्न निम्न में से किस एक खेल से संबंधित है? तो दोस्तों भारोत्तोलन से इसका संबंध है। भारतीय खिलाड़ी लक्ष्य सेन का संबंध किससे है? तो दोस्तों बैडमिंटन से इसका संबंध है, अल्मोड़ा के रहने वाले हैं। हाल ही में संपन्न हुई एशियाई खेल 2023 में भारत के निम्न में से किस स्पर्धा में सर्वाधिक स्वर्ण सर्वाधिक स्वर्ण पदक आए? तो दोस्तों ये हमारे किसमें आए थे? निशानेबाजी में आए थे हमारे। एक पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो दोस्तों एक जो हमारा पोलो टीम होता है, अगर उसमें खिलाड़ियों की बात करें तो चार खिलाड़ी और छः खिलाड़ी में अधिकतर सभी को कन्फ्यूजन रहता है इसमें। तो दोस्तों अगर इसके सही आंसर की अगर हम बात करें तो इसका सही आंसर कितने होते हैं? चार सदस्य होते हैं हमारे। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। फिर बात करते हैं इलेक्ट्रा गोल्ड कप किससे संबंधित है? तो दोस्तों जो हमारा इलेक्ट्रा गोल्ड कप है इसका संबंध हमारा टेबल टेनिस से होता है। महात्मा गांधी द्वारा हिंद स्वराज किस भाषा में लिखी गई? तो दोस्तों गुजराती भाषा में लिखी गई थी। निम्नलिखित में से कौन सा अखिल भारतीय कांग्रेस का अध्यक्ष कभी नहीं रहे? तो दोस्तों हमारे जीबी तिलक हमारे कभी अध्यक्ष नहीं रहे। फिर बात करेंगे भारत में सिविल सेवा का जनक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों लॉर्ड कॉर्नवालिस को हमारा भारत में सिविल सेवा का जनक कहा जाता है। युगांतर आश्रम का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों सैन फ्रांसिस्को इसका सही आंसर होगा। पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में रखा गया? तो दोस्तों लाहौर अधिवेशन में रखा गया था ये। निम्नलिखित में से किस राज्य में वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार नहीं किया? तो दोस्तों बंगाल इसका आंसर होना चाहिए मेरे हिसाब से। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होना चाहिए। अब देखो आयोग क्या देता है। निम्न में से फिर देखिएगा, निम्न में भारत के भारतीय खेल महारथी को भारत में चुनाव आयोग का राष्ट्रीय आइकन घोषित किया है। तो दोस्तों किसे घोषित किया? हमारा सचिन तेंदुलकर को किया गया है। निम्न में से किस देश ने फीफा महिला वर्ल्ड कप जीता? तो दोस्तों स्पेन ने जीता था। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। फिर बात करेंगे सर रिचर्ड स्ट्रेची आयोग का संबंध किससे? तो दोस्तों ये अकाल आयोग था। किसने महात्मा गांधी के तरीकों को राजनीतिक भयादोहन या फिर ब्लैकमेल कहा? तो दोस्तों ये हमारा लॉर्ड लिन लिथगो ने कहा था। मुगल काल के मुजारैन शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता था? दोस्तों कृषकों के लिए हमारा मुजारैन का प्रयोग किया जाता था। फिर अगर बात करेंगे निम्नलिखित में से किसने जौनपुर नगर की स्थापना करी? तो दोस्तों जौनपुर नगर की स्थापना हमारा फिरोज शाह तुगलक के द्वारा करी जाती है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर था। निम्न में से किस सूफी संत की दरगाह भारत में नहीं है? तो शेख फरुद्दीन यानी कि इसकी पाकिस्तान में इनकी देखने को मिलती है। सजदा और पैबोस परंपरा किसने? तो दोस्तों ये बलबन ने चलाई थी। ये तो आपको सभी लोगों ने आप लोगों ने किया होगा। इब्न बतूता ने अपना यात्रा वृत्तांत रहीला किस भाषा में किया था? तो दोस्तों इसने अरबी भाषा में इसका अनुवाद किया था। तृतीय बौद्ध संगीति किसकी अध्यक्षता में हुई थी? तो मोगली पुत्र की अध्यक्षता में करी गई थी ये। और गोमती पुत्र सप्तकर्णी किस वंश का शासक था? तो दोस्तों ये सातवाहन वंश का शासक था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है।
मलिंद पिन्हो किसकी रचना है? तो दोस्तों जो हमारी मलिंद पिन्हो है, अगर इसके रचना की बात करें तो दोस्तों इसका सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? नागसेन इसका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर होगा। मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज का संस्थापक कौन है? तो सर अहम सर सैयद अहमद खान इसका सही आंसर था, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। फिर देखिएगा निम्नलिखित में से किसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को राष्ट्रीय विद्रोह कहा गया? तो दोस्तों किसने कहा था? तो दोस्तों ये हमारा बेंजामिन डिज़रायली, इन इनके द्वारा क्या कहा गया था इसको राष्ट्रीय विद्रोह के रूप में जाना गया था। फिर बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन द्वारा समाजवाद धर्मनिरपेक्ष शब्दों को संविधान की उद्देश्यता में जोड़ा गया? तो दोस्तों बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत जोड़ा गया था ये। फिर देखेंगे भारत में उपराष्ट्रपति के निर्वाचन हेतु निर्वाचक मंडल कौन होता है? दोस्तों संसद के दोनों सदन होते हैं, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर था। फिर अगर देखें निम्नलिखित में से संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को नए राज्यों की गठन करने की शक्ति प्रदान करता है? तो अनुच्छेद तीन इसका सही आंसर था। निम्न में से किसे संसदीय विशेषाधिकार प्राप्त नहीं है? तो दोस्तों संसदीय विशेषाधिकार किसे प्राप्त नहीं होंगे? भारत के महान्यायवादी इसका आंसर हो सकता है, हो सकता है या फिर राष्ट्रपति को भी माने, ये अब कंफर्म नहीं किसको मानेगा वो देख लेंगे बाद में। लोक लेखा समिति में राज्यसभा से कुल कितने सदस्य होते हैं? तो सात प्लस पंद्रह बाईस टोटल होते हैं इसमें। अगर बात करेंगे भारतीय संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करेगा? तो दोस्तों हमारे लोकसभा के अध्यक्ष इसका संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करते हैं। निम्नलिखित में से किसे राज्य राज्य सूचना आयोग के सदस्यों को नियुक्त करने का अधिकार प्राप्त है? तो दोस्तों किसे होगा? राज्य के राज्यपालों को होगा। निम्नलिखित में से किसे अनु किस अनुच्छेद में संबंध मूल कर्तव्यों से संबंधित है? तो दोस्तों हमारा इक्यावन का क मूल कर्तव्यों से संबंधित है। निम्नलिखित में से किसको यात्रियों में राजकुमार कहा जाता है? तो दोस्तों यात्रियों में राजकुमार हमारा ह्वेनसांग को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन दक्षिण भारत में त्रिकोणात्मक संघर्ष का हिस्सा नहीं था? तो दोस्तों जो चोल थे हमारे त्रिकोणात्मक हिस्से का संघर्ष नहीं थे। फिर बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद नागरिकों के समान नागरिक संहिता का वर्णन करता है? तो अनुच्छेद चौवालीस इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर था। निम्नलिखित में से किस वर्ष भारत में नया उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम आया? तो 2019 इसका सही आंसर होगा। निम्न में से कौन भारत में राष्ट्रपति के चुनाव में उत्पादन विवादों को निर्णय करता है? तो भारत का सर्वोच्च न्यायालय करता है। देखते हैं 2015 में बनाए गए नीति आयोग का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन होगा? तो दोस्तों प्रधानमंत्री नीति आयोग का अध्यक्ष होता है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। फिर बात करेंगे निम्न में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत वार्षिक वित्तीय विवरण जो बजट के नाम से जाना जाता है संसद में प्रस्तुत किया जाता है? अनुच्छेद 112 के तहत किया जाता है। दोस्तों निम्न में से किसे सदस्यों को भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्य राज्यसभा में मनोनीत किया जाता है? तो बारह सदस्यों को किया जाता है। भारतीय संविधान अनुच्छेद 280 से संबंधित है, तो दोस्तों हमारा ये वित्त आयोग है, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। फिर देखिएगा जनहित याचिका
निम्न में से किस अन्य नाम से जाना जाता है? दोस्तों सामाजिक हित याचिका भी इसको कहा जाता है। अब सामाजिक क्रिया याचिका और वर्ग क्रिया याचिका हो सकता है कि ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर आए, वैसे बी भी इसका सही आंसर है, तो ऑप्शन नंबर डी ही अभी तक इसको मानेंगे। अब देखो आयोग क्या क्या देता है। निम्न में से किस उपसमूह को बच्चों को अनुच्छेद 21 के ए यह व्यवस्था किया जाता है? तो दोस्तों में छः से चौदह वर्षों के बच्चों की व्यवस्था करी गई है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर था। फिर देखेंगे राष्ट्रीय अनुसूचित आयोग द्वारा अपनी वार्षिक रिपोर्ट किसे दी जाती है? तो दोस्तों ये हमारा राष्ट्रपति को दी जाती है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर था। निम्न में से किस वर्ष भारत में तिहत्तरवें संविधान और चौहत्तरवें संविधान संविधान अधिनियम लागू की गई? तो उन्नीस सौ तिरानवे में इसको लागू किया गया था। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज संस्थान निम्न से किस स्थान पर अवस्थित है? तो दोस्तों ये हैदराबाद में हमारा स्थित है। भारतीय संविधान में निम्न में से किस भाग में त्रिस्तरीय पंचायत की स्थापना करी गई? तो भाग नौ में हमारा इसकी बात करी गई है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर था। निम्न में से किस दिन राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा चौबीस अप्रैल को ये मनाया जाता है। ये क्वेश्चन इससे पहले भी पूछा गया है। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार मिशन का अब पुनर्निर्माण नाम निम्न में से क्या है? तो दीनदयाल अंत्योदय योजना हमारा है। ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर होगा। निर्धनता रेखा को मापने का कैलोरी मापदंड किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? तो सबसे पहले दोस्तों डी टी लकड़वाल समिति के द्वारा इसको किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। फिर देखिएगा micro units development refinery agency संबंधित है। तो दोस्तों ये हमारे अगर बात करें तो गैर कृषि लघु और सूक्ष्म जो हमारे उपक्रम है इनसे संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। Make in in idea India कार्यक्रम उद्देश्य है। तो दोस्तों विनिर्माण क्षेत्र को बढ़ावा एवं आयातों का आयातों को कम करना इसका सही आंसर होगा। फिर देखिएगा अगर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की तो पुनर्निर्मित अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955 को अब निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों इसको हमारा नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 के नाम से जाना जाता है। फिर देखिएगा निम्नलिखित में से किस वर्ष भारत में बौद्धिक संपदा का अधिकार पारित किया गया? तो दोस्तों संशोधित है 2016 इसका सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। तो दोस्तों ये लगभग हमने 200 क्वेश्चन जीएस के भी इसमें कर लिए हैं और हिंदी का जो हमने कल का पेपर था वो पहले से ही अपलोड कर दिया था। तो कहीं ना कहीं अगर हम जीएस देखें तो दोस्तों थोड़ा सा टफ जीएस ज़रूर थी, क्योंकि पॉलिटी इसमें थोड़ा ईजी थी और हिस्ट्री के एक दो क्वेश्चन जो थे वो थोड़ा सा टफ थे हिस्ट्री में। इकोनॉमिक्स के भी एक दो क्वेश्चन थोड़ा सा इसमें टफ देखने को मिल रहे थे और हमारा ज्योग्राफी से भी थोड़ा सा क्वेश्चन टफ थे। तो कहीं ना कहीं अगर देखें दोस्तों तो अगर जीएस की अगर हम बात करें तो जीएस में अगर कोई अगर अभ्यर्थी है 120 से 130 अगर कोई ला रहा है तो ये हमारे सेफ मार्क्स होंगे। 120 से 130 नंबर अगर किसी के हैं तो सेफ मार्क्स होंगे कहीं ना कहीं। हमने बताया है पहले से 70 के आसपास हमने आप लोगों को वहाँ भी बताया है 70 से पचहत्तर यानी कि आप लोग 80 वहाँ मान के चलिए हिंदी में, और अगर आप लोग 130 भी यहाँ पर अगर मान के चलेंगे 130 और अगर आप 80 मान के चलेंगे तो दोस्तों आपके 210 होते हैं और 210 कहीं ना कहीं आप लोगों का सेफ स्कोर होगा।
आप ये मान के चलिएगा, क्योंकि 82 पोस्ट इसमें देखने को मिल रही थी हमें। तो अगर माने तो आप लोग यही मान के चलिए कि लगभग 210 के पार आप लोग मान के चलिए, यानी कि 200 पार तो आप लोग मान के ही चलिए और 210 के आसपास भी रह सकती है, इतना आप लोग अनुमानित मान के चलिए। ये कोई मैं वो नहीं कह रहा हूँ, एक अनुमानित कह रहा हूँ कि 200 और 200, 200 से 210 के बीच रह सकती है, इतना लगभग मेरिट देखने को मिल सकता है। फाइनली मैं ये कहना चाहूँगा, बाकी तो फिर आयोग के हाथ में है वो किस आधार पर आंसर की जारी करेगा और किस आधार पर रिजल्ट जारी करेगा, ये हम सिर्फ अनुमान लगा सकते हैं, तो मैं अनुमान के आधार पर बता रहा हूँ। तो दोस्तों यदि अगर आप लोग हमारे इस सीरीज़ से जुड़े हुए हैं, राजपाल सिंह सीरीज़ से आप लोग ज़रूर जुड़ें, क्योंकि राजपाल सिंह सीरीज़ में अभी हमारे और भी उसमें सीरीज़ आनी है और अधिक सीरीज़ आने पर आप लोग 15 से 16 वीडियोज़ अगर उसमें आएंगे तो डेली के आप लोग यदि अगर 300 प्रैक्टिस सेट अगर करेंगे तो कहीं ना कहीं आप लोगों को बहुत ज़्यादा फायदा उसमें देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यदि अगर आप लोगों को ये सीरीज़ पसंद आया हुआ हो तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ चैनल को जरूर शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। बाकी बने रहिएगा Uk Education Universe YouTube channel के साथ। धन्यवाद।